Hello friends, my name is Hemant. आज मैं आपको SSC CHSL 2019 जो मार्च और अक्टूबर 2020 में हुआ था, उसमें GENERAL AWERNESS के सारे क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा। आज जो मैं कराऊंगा 17 मार्च की तीनों शिफ्ट का, एक दिन में तीन शिफ्ट होते हैं, तीनों शिफ्ट के पेपर कराऊंगा, यानी कि 75 क्वेश्चन कराऊंगा। आप इनकी प्रैक्टिस ज़रूर करें। ये आने वाले एग्ज़ाम जो CHSL 2021 में होने वाला है और आपके CGL जो होने वाला है और अभी MTS भी आ गया है, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो आप इन्हें ज़रूर देखें। ये आपकी 9 या 10 वीडियो आएंगी जिसमें डेली 75 क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा हर वीडियो में, तो आप इसे पूरा देखें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो आपको बताना है शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है, आप सोचें और फिर देखिए आंसर। तो इसका जो आंसर है, शेरशाह सूरी का मकबरा आपका सासाराम में स्थित है। और ये सासाराम आपका कहाँ है आपको पता होगा, यह आपका बिहार में है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, सासाराम। शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ है, सासाराम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिसेफ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो यूनिसेफ की स्थापना आपकी हुई थी, यूनिसेफ की आपको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। तो यूनिस, यूनिसेफ की फुल फॉर्म क्या है, यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड, ठीक है। तो इसकी स्थापना जो हुई थी 11 दिसंबर 1946 में हुई थी। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन 1946 इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है, सचिन तेंदुलकर ने अपने मैच में अपना पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय ओडीआई शतक बनाया था। तो कौन से मैच में उसने ओडीआई सेंचुरी बनाई थी? तो आपको बताना है, सचिन तेंदुलकर ने 78वें मैच में अपनी ओडीआई सेंचुरी बनाई थी, इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर शब्दावली में निबल को कहा जाता है। तो आपको पता होगा एक बाइट में आपका कितना होता है, एक बाइट में आपका 8 बिट होता है। तो एक निबल में आपका क्या होता है, एक निबल में आपका, एक निबल में आपका 4 बिट होता है, ठीक है, 4 बिट होता है। तो इससे आपको आइडिया लग गया होगा। तो निबल को क्या कहा जाता है, निबल को आप देखेंगे एक बाइट में 8 बिट है, तो इसका हाफ करेंगे तो यहाँ 4 बिट हो जाएगा और ये हाफ बाइट हो जाएगा। तो एक निबल को आपका क्या कहा जाता है, आधा बाइट कहा जाता है। इसका आंसर आधा बाइट हो जाएगा, ठीक है, थर्ड ऑप्शन इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेखला चादर राज्य का पारंपरिक परिधान है। तो आपको बताना है ये मेखला चादर, चादर कौन से राज्य का पारंपरिक परिधान है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये असम हो जाएगा। असम में महिलाओं का ये पारंपरिक परिधान होता है मेखला चादर। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन ट्विटर के सह-संस्थापक हैं? तो आप कहेंगे को फाउंडर हैं। तो आपके इसके फाउंडर जो हैं 4 हैं, जो इसमें देखेंगे आप कौन सा इसका आंसर है, तो आप ऑप्शन से भी इसे एलिमिनेट कर सकते हैं। तो बिल गेट्स तो माइक्रोसॉफ्ट के हैं, टिम बर्नर्स ली डब्ल्यू डब्ल्यू के संस्थापक हैं, ठीक है, उनकी खोज की थी, और नारायण मूर्ति, नारायण मूर्ति आपके इन्फोसिस के हैं। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, जैक डॉर्सी। तो अगर आपके पास इंफॉर्मेशन है, ऑप्शन देख के भी आप आंसर एलिमिनेट करके भी अपना रिस्क कम कर सकते हैं। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, जैक डॉर्सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुलाई 2019 में प्रक्षेपित चंद्रयान टू नामक अंतरिक्ष यान का वजन कितना था? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा 3.8 टन हो जाएगा। तो कितना था? 3.8 टन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2020 तक की स्थिति के अनुसार 800 मीटर और 1500 मीटर दोनों प्रिंट स्प्रिंट स्पर्धाओं में राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसके नाम था? यह आपके करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है। हो सकता है जो अभी करंट अफेयर्स से आए, ठीक है, उसमें ये क्वेश्चन ना दिखे, लेकिन आप कह नहीं सकते ये आपके 2020 के हैं। अब आप एग्जाम में देखते होंगे एक एक साल दो दो साल तक के पीछे के करंट अफेयर्स पूछ रहे हैं, फिर भी आप अगर एक बार देखेंगे आपके दिमाग में रह जाएंगे, प्रैक्टिस हो जाएगी। तो इसका आंसर हो जाएगा जिनसन जॉनसन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी पेंशन योजना मई 2017 में भारत सरकार द्वारा विशेष रूप से वरिष्ठ नागरिकों के लिए शुरू की गई थी? तो इसका आंसर है आपका, आप बताएं, इसका आंसर है PMVVY। तो PMVVY की जो फुल फॉर्म है वो है प्रधानमंत्री वय वंदना योजना। तो ये एक पेंशन स्कीम है, किसके लिए? वरिष्ठ नागरिकों के लिए, जो सीनियर सिटीजन है साठ प्लस वाले, उनके लिए शुरू की गई थी। कब? मई 2017 में, ठीक है। तो ये पेंशन स्कीम है, तो इसका नाम है PMVVY। ये आपको पता होनी चाहिए, शॉर्ट फॉर्म भी और फुल फॉर्म भी। हो सकता है नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट जो अभी एग्जाम आए उसमें पूछे PMVVY की फुल फॉर्म, तो आप बताएंगे क्या है, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? तो आपको पता है जल में घुलनशील जो विटामिन होते हैं वो बी और सी होते हैं। तो आप देखेंगे ऑप्शन से, ऑप्शन से आपका देखेंगे विटामिन सी है, ठीक है। और जो जल में वसा में घुलनशील होते हैं वो आपके क्या होते हैं, के ई डी ए, ठीक है। इसको याद करने का तरीका है कीड़ा। तो के ई डी ए जो है ये वसा में घुलनशील होते हैं और बी और सी जो है वो जल में घुलनशील है। तो ऑप्शन में आप देखेंगे बी नहीं है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर चोल साम्राज्य का एक उदाहरण है? तो आप कहेंगे चोल साम्राज्य का कौन सा मंदिर एक उदाहरण है, तो ऐरावतेश्वर मंदिर जो है चोल साम्राज्य का एक उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है, जनवरी 2020 तक की स्थिति के अनुसार बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? तो ये तो आपको सभी को पता है, बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन थे आपके, सौरभ गांगुली अभी भी हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारतीय संविधान की छठी अनुसूची में शामिल है? तो आपको पता है छठी अनुसूची में आपका एडमिनिस्ट्रेशन में चार राज्यों के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बताया गया है। तो इसमें आपके कौन राज्य हैं? चार राज्य, एक आपका असम है, ठीक है, एक आपका मेघालय है, मेघालय और त्रिपुरा है, त्रिपुरा, और नेक्स्ट आपका क्या है, मिजोरम है। तो आप देखेंगे कि कौन सा इसमें शामिल है, तो ऑप्शन देखेंगे आपका कौन सा है, मिजोरम इसका आंसर हो जाएगा। तो चार राज्य हैं जो आपकी छठी अनुसूची में है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ओजोन, अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस जो है आपका 16 सितंबर को मनाया जाता है। 16 सितंबर को आपका अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह नली है जो मूत्र को किडनी से मूत्राशय तक ले जाती है, तो वह नली कौन सी है? तो आप कहेंगे मूत्रवाहिनी वह नली है जो मूत्र को किडनी से मूत्राशय तक ले जाती है। सेकंड इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका कसाब बाल जैसी संरचनाएं हैं जो निम्नलिखित में से किस जीव में चालन उपांगों के रूप में कार्य करते हैं? तो आप बताएंगे किस जीव में करते हैं, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा जीवाणु, इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से किसे 2019 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया? तो 2019 में पद्म भूषण से किसे सम्मानित किया गया है? तो आप देखेंगे यहाँ पे किसे किया गया, मोहनलाल, मोहनलाल विश्वनाथन को, ये साउथ के एक्टर हैं, तो इन्हें आपका पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है 2019 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपका इनमें से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है? तो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? माजुली द्वीप है। और माजुली द्वीप कहाँ है? ये आपका असम में है, ठीक है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? माजुली द्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरावती नदी निम्नलिखित में से शरावती नदी से निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा झरना निकलता है? तो आपको बताना है शरावती नदी से कौन सा झरना निकलता है, तो इसका आंसर हो जाएगा जेरसप्पा झरना निकलता है। और शरावती नदी जो है ये आपका कहाँ है? ये आपका कर्नाटक में है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है, लेटेराइट मिट्टी में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो लेटेराइट मिट्टी में प्रचुर मात्रा में क्या पाया जाता है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा आयरन ऑक्साइड, इसका आंसर फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, फरवरी 2020 की स्थिति के अनुसार लोकसभा में कितने सदस्य उत्तर प्रदेश राज्य का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो उत्तर प्रदेश राज्य का प्रतिनिधित्व कितने सदस्य करते हैं? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा 80, और सबसे ज़्यादा यहीं से करते हैं, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो 80 इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2020 तक की स्थिति के अनुसार भारत के सबसे युवा शतरंज ग्रैंड मास्टर का खिताब किसके नाम था? तो किसके नाम था? तो आप कहेंगे फोर्थ ऑप्शन है इसका डी गुकेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जनवरी 2020 तक की स्थिति के अनुसार यस बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? तो एस एस यस बैंक के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं वो आपके रवनीत गिल थे 2020 तक के, लेकिन अब कौन है? अभी आपके प्रशांत कुमार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट देखेंगे आप, इसमें है केरला गॉड्स ऑन कंट्री पुस्तक के लेखक लेखिका कौन है? तो आप बताएंगे केरला केरला गॉड्स ऑन कंट्री पुस्तक के लेखक जो हैं, इसका आंसर है आपका शशि थरूर। फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा इसका आंसर शशि थरूर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे कोच फैक्ट्री किस शहर में स्थित है? तो आप बताएंगे भारतीय रेलवे कोच फैक्ट्री जो है आपका, इसका जो कारखाना था वो आपका कपूरथला में है, ठीक है, तो इसका आंसर आपका कपूरथला हो जाएगा। और ये कपूरथला है कहाँ आपका? ये आपका पंजाब में है, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं, ये आपकी एक शिफ्ट खत्म होती है तो नेक्स्ट शिफ्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट शिफ्ट का पहला क्वेश्चन है, जनवरी 2020 में किस देश ने सूखे के कारण ऊँटों को मारने का आदेश दिया है? तो किस देश ने दिया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमाऊं हिमालय निम्नलिखित में से किन दो नदियों के बीच स्थित है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा, इसका ऑप्शन है फर्स्ट ऑप्शन सतलज और काली नदी के बीच में आपका कुमाऊं हिमालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किसके सुझावों पर सरकार द्वारा कृषि फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी निर्धारित किया जाता है? तो आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर है सीएसीपी और इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? कृषि लागत और मूल्य आयोग। इंग्लिश में आप कहेंगे the commission for agriculture cost and price. तो सीएसीपी जो है ये आपका क्या निर्धारित करता है? एमएसपी निर्धारित करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है आपका, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक पर उल्लेखित सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन मुंडक, मुंडक उपनिषद से ही आपका लिया गया है। तो इसका आंसर आपका सेकेंड ऑप्शन मुंडक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि कब से कब तक थी? तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि कब से कब तक थी? 2012 से 2017। इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपका, कर्म योद्धा ग्रंथ निम्नलिखित में से किसके जीवन पर लिखा गया है? तो आप बताएंगे क्रम कम्र कर्म योद्धा ग्रंथ जो है यह आपका नरेंद्र मोदी के जीवन पर लिखा गया है। तो इसका आंसर आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। ये आपको याद रखना है, ये करंट अफेयर्स हो गया या आपका कुछ भी आगे आएगा तो उसमें पूछा जा सकता है। तो कर्म योद्धा ग्रंथ जो है नरेंद्र मोदी के जीवन पर लिखा गया है। नेक्स्ट है, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? तो हीराकुंड बांध जो है ये आपका किस राज्य में स्थित है? ये आपका उड़ीसा में है। तो इसका आंसर फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा उड़ीसा। नेक्स्ट है आपका, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में कितने जिले हैं? तो आप कहेंगे केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में कितने जिले हैं? दो जिले हैं, कारगिल और लेह। तो इसका आंसर आपका फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में कितने विटामिन होते हैं? तो इसमें इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में कितने विटामिन होते हैं? आठ विटामिन होते हैं। तो इसका आंसर आपका सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय सुधार संघ का निर्माण कब किया गया था? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन 1870। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसको नए झारखंड विधानसभा अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो किसको नए झारखंड विधानसभा अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो इसका आंसर है आपका सेकेंड ऑप्शन रविंद्रनाथ महतो को।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपका कर्णम मल्लेश्वरी को पद्मश्री कब मिला था? तो कर्णम मल्लेश्वरी जो थी ये भारोत्तोलक है, ये ये जो है ये जो है ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली प्रथम महिला खिलाड़ी थी। तो इन्हें कब मिला था आपका पद्मश्री? तो आप कहेंगे उन्नीस सौ निन्यानबे में इन्हें पद्मश्री मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से जी का मान क्या है? तो जी का मान यहाँ पे क्या होता है सभी को पता होगा, 9.8 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो आपका ये आपका सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के राष्ट्रपति भवन का निर्माण किस वर्ष पूरा हुआ था? तो भारत के राष्ट्रपति भवन का निर्माण आपका कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। तो इसके जो आर्किटेक्चर थे वो कौन से थे? लुटियन से थे, ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस में। और इसमें आपको बता दें कि इसमें राष्ट्रपति भवन में चार तल हैं और 340 कमरे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है तांबे का परमाणु क्रमांक क्या है? तो तांबे का परमाणु क्रमांक क्या है? तो आप कहेंगे 29, ठीक है। और इसका सिंबल क्या होता है? इसका सिंबल आपका Cu होता है। तो 29 इसका परमाणु क्रमांक है और सिंबल भी पूछा जा सकता है, तो आपका सिंबल क्या होता है? Cu होता है। नेक्स्ट है एन एरा ऑफ डार्कनेस नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका भी आंसर आपको पता होगा, इसका आंसर है आपका शशि थरूर। तो शशि थरूर ने आपका एन एरा ऑफ डार्कनेस लिखी है, इसका ऑप्शन फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नोबेल शांति पुरस्कार 2019 के विजेता अबी अहमद अली का संबंध किस देश से है? तो इन्हें शांति पुरस्कार 2019 मिले था, आपको ये भी याद रखना है। तो किस देश से इनका संबंध? इसका आंसर हो जाएगा इथोपिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है भारत ने किस देश के साथ पंचशील संधि पर हस्ताक्षर किए थे? तो पंचशील संधि पर पांच समझौते किए थे, किस देश के साथ किए थे? तो इसका आंसर है चीन। तो फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका चीन, ठीक है। ये उन्नीस सौ चौवन पर इसमें हस्ताक्षर किए गए थे। तो इसमें क्या था, चीन के क्षेत्र तिब्बत और भारत के बीच आपसी संबंधों को लेकर ये एक संधि थी, ठीक है। तो इसका आंसर आपका चीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है प्रतिवर्ष सुल्तान सुल्तान अजलान शाह कप कहाँ आयोजित किया जाता है? तो सुल्तान, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए जो सुल्तान अजलान शाह कप है ये किस खेल से रिलेटेड है? तो आप कहेंगे ये आपका हॉकी से रिलेटेड है, ठीक है, हॉकी से रिलेटेड है। और ये कहाँ आयोजित किया जाता है? तो ये आपका मलेशिया में आयोजित किया जाता है। और ये जो नाम है ये मलेशिया के नौवें राजा थे, तो नौवें राजा सुल्तान अजलान शाह कप के नाम पर इसका नाम है। और ये हॉकी से रिलेटेड है और कहाँ ये आयोजित किया जाता है? मलेशिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पहला माइक्रो प्रोसेसर 4004 किस कंपनी द्वारा बनाया गया था? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा इंटेल कॉरपोरेशन के द्वारा पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाया गया था, जिसका नाम क्या था? 4004। आगे आपका क्वेश्चन ये भी हो सकता है पहला माइक्रो प्रोसेसर कौन सा था? तो ये आपका 4004 है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपका प्रिंटिंग से पहले पेज का पूर्वावलोकन यानी कि प्रीव्यू करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो आप कहेंगे यहाँ पे कंट्रोल प्लस एफ टू शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है प्रीव्यू करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपका 2008 में पुलेला गोपीचंद बैडमिंटन अकादमी की स्थापना कहाँ की गई थी? तो ये पुलेला गोपीचंद बैडमिंटन अकादमी की स्थापना 2008 में कहाँ की गई है? ये आपका हैदराबाद में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपका मौलिक अधिकारों की सूची से संपत्ति के अधिकार को कब हटाया गया? तो मौलिक अधिकारों की सूची से संपत्ति का अधिकार आपका 1978 में हटाया गया, चवालीसवां संविधान संशोधन था, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा 1978। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय जो है वो हुबली में स्थित है और ये हुबली कहाँ है आपका? आप कहेंगे कर्नाटक में है, ठीक है, हुबली आपका कर्नाटक में है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये सेकंड शिफ्ट का लास्ट क्वेश्चन है, फिर यानी कि आप टोटल पचासों क्वेश्चन है। पाल राजवंश का संस्थापक कौन था? पाल राजवंश का संस्थापक, इसका आंसर आपका हो जाएगा थर्ड ऑप्शन गोपाला। तो नेक्स्ट शिफ्ट करते हैं। नेक्स्ट शिफ्ट में पहला क्वेश्चन है मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई थी? तो मुस्लिम लीग की स्थापना सभी को याद होती है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये कब की गई थी? 1906 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है लिनक्स एक है, तो लिनक्स क्या है? ये आपका एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका किस देश द्वारा विजडन क्रिकेटर्स अल्मनाक प्रकाशित किया जाता है, जिसे अक्सर क्रिकेट के बाइबल के रूप में जाना जाता है? तो ये किस देश द्वारा किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा यूनाइटेड किंगडम। तो यूनाइटेड किंगडम के द्वारा यह प्रकाशित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट है आपका गुरुत्वीय तरंगों का पता लगाने के लिए सर्वप्रथम किस उपकरण का उपयोग किया गया था? तो सर्वप्रथम गुरुत्वीय तरंगों का पता लगाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया गया था? लीगो। तो लीगो की फुल फॉर्म होती है laser interferometer gravitational wave observatory, ठीक है, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा third option LIGO. Next question करते हैं। नेक्स्ट है आपका जयपुर के हवा महल की बाहरी दीवारों पर कितनी खिड़कियां हैं? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा नौ सौ तिरपन। तो नौ सौ तिरपन खिड़कियां हैं हवा महल की बाहरी दीवारों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्यों की अवधारणा किस देश से ली गई है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यूएसएसआर, जिसे रूस कहते हैं हम। तो union of Soviet socialist republic इसकी फुल फॉर्म है। तो ये आप आपका यहाँ से लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है खासाबा दादा साहब जाधव किस खेल से संबंधित थे? तो ये आपका किस खेल से संबंधित थे? तो आप कहेंगे ये आपका इसका आंसर हो जाएगा कुश्ती। तो फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है which tissue has heavily thickened thickened lignified walls? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है। तो ये आपका फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दिसंबर 2019 में किस पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री के नाम पर रोहतांग सुरंग का नाम रखा गया था? तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? रोहतांग सुरंग का नाम किस पूर्व प्रधानमंत्री के नाम पर रखा गया था? अटल बिहारी वाजपेयी का नाम पर। तो फर्स्ट ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है इब्राहिम लोदी दिल्ली का सुल्तान कब बना था? तो इब्राहिम लोदी दिल्ली का सुल्तान कब बना? 1517 में बना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है विश्व स्तनपान रुझान पहल द्वारा किए गए एक नए सर्वेक्षण के अनुसार स्तनपान की दर में 97 देशों में पहले स्थान पर कौन सा देश है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा second option Sri Lanka. Next question करते हैं, 2019 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ है? तो 2019 में पूछा गया है, तो किसे प्राप्त हुआ है साहित्य का नोबेल पुरस्कार? पीटर हैंडके को। इसका आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितने समय का होता है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक, जो भी पहले हो, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, भारत में पहले क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो पहला ग्रामीण क्षेत्र बैंक कौन सा था ये भी आपको पता होना चाहिए। जो पहला ग्रामीण क्षेत्र बैंक था वो आपका था प्रथमा बैंक, ठीक है, यानी कि आप कहेंगे प्रथमा, प्रथमा बैंक जो था पहला आपका ग्रा-, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक था। और इसकी स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना 1975 में की गई थी। तो इसका आंसर आपका फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा 1975। नेक्स्ट देखते हैं पाइथन ईजा। पाइथन क्या है? पाइथन एक हाई लेवल लैंग्वेज है, इसका आंसर फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका बांग्लादेश, भूटान, भारत और नेपाल BBIN इन चार सार्क देशों के उपसमूहन के बीच यात्री, कार्मिक और कार्गो वाहन यातायात के विनियम, विनियमन के लिए किस वर्ष ऐतिहासिक मोटर वाहन समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे? तो किस वर्ष किए गए थे? 2015 में किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है भारत के नौगम्य नेविगेबल अंतर्देशीय जलमार्ग की अनुमानित लंबाई कितनी है? तो आप कहेंगे कितनी है, तो आप इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन 14,500 किलोमीटर। नेक्स्ट है आपका मिस वर्ल्ड 2019 सौंदर्य प्रतियोगिता मिस वर्ल्ड 2019 ब्यूटी पेजेंट किसने जीता है? तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? टॉनी एनसिंग इसका आंसर हो जाएगा। और ये कहाँ की रहने वाली है ये भी पूछा जा सकता है, तो ये आपकी कहाँ की रहने वाली है? जमैका की। तो इसका आंसर आपका फर्स्ट ऑप्शन टॉनी एनसिंग है, मिस वर्ल्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है the term white revolution is related with, तो ये व्हाइट रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड था? ये आपका मिल्क से, इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट है आपका पहले राष्ट्रमंडल खेलों कॉमनवेल्थ गेम्स का आयोजन कब किया गया था? तो पहले जो राष्ट्रमंडल खेल थे कॉमनवेल्थ, तो ये पहले कहाँ किए गए थे? ये आपके कनाडा शहर में किए गए थे और इसका आंसर आपका हो जाएगा 1930। तो पहले जो कॉमनवेल्थ गेम्स है ये 1930 में स्टार्ट किए हुए थे। नेक्स्ट है अटल भूजल योजना से संबंधित है, तो अटल भूजल योजना किससे संबंधित है? तो अटल भूजल योजना आपका भूजल से संबंधित है, इसका फर्स्ट ऑप्शन आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है in which state is the Bankapura peacock sanctuary situated, तो कौन से स्टेट में है? तो बैंकापुरा पिकॉक सेंचुरी जो है आपका कर्नाटक स्टेट में, इसका आंसर फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका निजाम सागर बांध निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो निजाम सागर बांध जो है आपका तेलंगाना राज्य में स्थित है, इसका आंसर आपका फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा।
नेक्स्ट है, ढिमसा किस राज्य का आधिकारिक लोक नृत्य है? तो ढिमसा जो है ये आपका आंध्र प्रदेश राज्य का आधिकारिक लोक नृत्य है, तो आंसर आपका फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा समभारिक युग्म का एक उदाहरण है? तो आपको पता होना चाहिए समभारिक क्या होते हैं। समभारिक आइसोबार्स वे तत्व होते हैं जिनका परमाणु क्रमांक तो भिन्न भिन्न होते हैं, लेकिन आपके परमाणु भार यानी कि आप कह सकते हैं द्रव्यमान संख्या ये आपके समान होती है। तो इसमें आपका कौन सा आंसर हो जाएगा? कैल्शियम और ऑर्गन। कैल्शियम आप देखेंगे ऑर्गन का 18 ए आर चालीस, तो ये देखेंगे आप परमाणु भार जो है ये है आपका 40 है, और कैल्शियम का जो होता है कैल्शियम का 20 सी ए चालीस। तो आप देखेंगे कि यहाँ भी परमाणु भार जो है दोनों का बराबर है, लेकिन परमाणु क्रमांक डिफरेंट है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? समभारिक युग्मों का उदाहरण कैल्शियम और आर्गन है। तो यहीं पे ये 75 क्वेश्चन खत्म होते हैं जो आपके 17 मार्च की शिफ्ट के थे। इसके बाद 18 मार्च की शिफ्ट के 75 क्वेश्चन आएंगे, तो आप इनकी प्रैक्टिस कीजिए और देखें। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.